हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो अपना मैच रहेगा किस किस के बीच में। एक तरफ है KKR जो बहुत ही ज़्यादा बुरा परफॉर्मेंस थी पहले मैच में, दूसरी तरफ यहाँ से रहने वाले भाई RCB जो पहला मैच बहुत बढ़िया तरीके से विन करके आए। बट आज के लिए जो मैच होगा Eden Gardens पर, क्या कुछ इसकी कहानी रहेगी, कौन जीतेगा कौन हारेगा, कौन से प्लेयर्स अपने को फैंटेसी टीम में लेने, इस मैच के रिलेटेड क्या प्रेडिक्शंस हो सकती है। जहां अपने प्रेडिक्शन अभी तक बोल सकते हैं ना कि भाई आठ में से सात मैचेस अपन अभी तक आईपीएल के जीत चुके हैं, वैसे ही इस मैच में क्या प्रेडिक्शन होगी, तो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। कैसे आपको स्मॉल की टीम बनानी है, कैसे आपको ग्रैंड लीग की टीम बनानी है, सब एक एक चीज़ डिस्कस करने वाले हैं एक एक Stats के साथ में। तो वीडियो को ऊपर आपको आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे तभी पूरा फ़ायदा आपको मिलेगा, क्योंकि कहीं बीच में से सिर्फ प्लेइंग इलेवन देखते हो, कहीं से कोई हेड टू हेड लीडर देखते हो, when venue देखते हो, तो उसमें तो पूरी बेहतर टीम बन नहीं पाई, क्योंकि आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन हमेशा बेकार होती है। तो वीडियो को पूरी देखना और साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, वहाँ पर आपके लिए सब चीज़ें आती है, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है। तो Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, फर्स्ट कमेंट में जाके ज़रूर से ज्वाइन कर लो। वहाँ पर बात करता है देखो अपने मैच की, तो वैसे तो ये मैच अगर देखा जाए तो भाई खेला जाएगा Eden Gardens Kolkata में, सेवन थर्टी रहेगी इस मैच की हेडलाइन, ठीक है, एंड मैच नंबर नौ। उसके बाद में आते हैं अपने वेन्यू Stats के ऊपर। सेवेंटी नाइन मैचेस हो चुके हैं, बत्तीस जीते बैटिंग फर्स्ट ने, फोर्टी सेवन जीते बैटिंग सेकंड ने, फोर्टी सेवन बैटिंग सेकंड ने, समझ गए हो कि भाई चेज़ करना यहाँ पर अच्छा रहता है, ठीक है। जो भी टीम चेज़ करेगी वो एक एडवांटेज के साथ में रहेगी। वन सिक्सटी वन यहाँ का एवरेज स्कोर है। उसके बाद में आते हैं अपने पिछले कुछ चार मैचेस के ऊपर। वैसे तो मैं बोलूँगा कि अक्टूबर में ना यहाँ पर बहुत एक जो डोमेस्टिक मैचेस वगैरह ना वो हुए हैं, तो वो मैंने यहाँ पर काउंट किए नहीं, बट उससे पहले क्योंकि आईपीएल ज़्यादा पीछे नहीं था, तो उससे पहले यहाँ पर आईपीएल वाले मैचेस थे, जैसे पच्चीस मई दो हज़ार बाईस को यहाँ मैच हुआ था, आ, क्या कहते हैं आरसीबी वर्सेस लखनऊ का। एक चीज़ आप देखोगे ना कि भाई जब जब आरसीबी खेली है तो दो सौ बना है, जब RCB वर्सेस KKR का मैच हुआ है तो दो सौ बना है, वो आपको आगे दिखाऊंगा। बट अभी के लिए सिर्फ आरसीबी एलएसजी एक ही मैच है। यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करते वक्त आरसीबी ने बढ़िया से जीता था, सात विकेट पेस के थे, तीन विकेट आपको स्पिन के देखने को मिलते हैं। उसके बाद में चौबीस मई दो हज़ार बाईस राजस्थान रॉयल्स वर्सेस गुजरात टाइटंस का मैच हुआ, गुजरात टाइटंस ने चेज कर दिया टारगेट को, पाँच विकेट पेसर के थे, एक विकेट मात्र यहाँ से आपको स्पिनर का देखने को मिलता है। उसके बाद में बीस फरवरी को मैच हुआ इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का, वेस्ट इंडीज़ चेज नहीं कर पाई भाई वन एटी फोर का टारगेट, बॉलिंग अच्छी हुई थी, बारह विकेट पेसर के थे और दो विकेट यहाँ से स्पिनर के थे। उसके बाद में अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस को मैच हुआ इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के बीच में, जिसमें तीन विकेट पेसर आठ विकेट स्पिन के थे। तो अब पिछले चार में से ना सिर्फ ये एक मैच निकल कर आता है जिसमें अगर आप देखोगे कि सेकंड इनिंग स्पिन में ना बहुत ज़्यादा विकेट गिरे हैं। अदरवाइज जो पिछले तीन मैचेस है सेकंड इनिंग स्पिन में उतने ज़्यादा विकेट नहीं है, सिर्फ ये इस एक मैच में। रीज़न बड़ा ही सिंपल है, हल्का फुल्का ड्यू फैक्टर रहता है, कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा भी हो जाता है, तो इस वजह से सेकंड इनिंग स्पिन में विकेट लेना थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल काम रहता है, ठीक है। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट निकल कर भाई पिछले पाँच चार पाँच जो मैचेस है उसके विकेट्स के हैं, बत्तीस विकेट पेसर्स के, बीस विकेट स्पिनर्स के, जिसमें ग्यारह विकेट स्पिन के फर्स्ट इनिंग में, नौ विकेट स्पिन के सेकंड इनिंग में, तो मतलब कहीं ना कहीं बराबर है। पेसर्स की बात की जाए भाई पहली इनिंग में फोर्टीन विकेट और सेकंड इनिंग में एटीन विकेट्स के साथ में। तो ये तो रहती है अभी तक जो वेन्यू की कहानी है। चेज करना पसंद रहता है इस ग्राउंड पर अगर ठीक बैटिंग होती है तो। दो सौ से ऊपर का अगर टारगेट हो जाए तो वो डिफेंड हो सकता है बड़ी आसानी से, जो कि यहाँ पर हर बार होता भी है, क्योंकि अगर दो सौ बन गए तो टारगेट डिफेंड हो सकता है, बट अगर दो सौ नहीं बने तो वो मैं बोलूँगा कि चाहे आपने एक सौ नब्बे बनाए वो खतरे में रहता है यहाँ पर। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट निकल कर अपने गिव अवे के ऊपर कि भैया आपके लिए चल रहा है पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे, ठीक है। तो शुरुआत कर सकते हो वीडियो की पचास हज़ार रुपये गिव अवे के साथ में, ज्वाइन करने के साथ में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Vision 11 पे हो रहा है आपके लिए, ठीक है, डाउनलोड कर लेना, Refer Code में TEAMS4WIN डालना ताकि आगे भी आपको ऐसे गिव अवेज मिलते रहें। कोई भी दिक्कत आती है तो आप मेरे को मैसेज कर पाओ, और भी बहुत सारे फायदे होंगे आपको ये Refer Code यूज़ करने के, वो आपको धीरे धीरे आगे पता चलेंगे। तो यहाँ पर गिव अवे तो हो ही रहा है, साथ ही साथ आपके लिए बढ़िया वाली एक ग्रैंड लीग भी है, जैसे कि पचास लाख रुपए की मेगा जीएल आपके लिए यहाँ पर है, जिसको जीतना ज़्यादा आसान रहता है Vision 11 में अगर देखा जाए ना, क्योंकि भैया कॉम्पिटिशन यहाँ पर बहुत कम है, कॉम्पिटिशन कम है तो यहाँ पर जीतना आसान होगा। फर्स्ट प्राइज़ आपके लिए अच्छा खासा है एक नॉर्मल एंट्री फीस के साथ में। और बहुत सारे लोग क्योंकि ये बोलते हैं, वैसे तो देखो सबसे कम कमीशन लेती है Vision 11 app small leagues के ऊपर, बट इनके पास में ऐसे भी कॉन्टेस्ट है जहां पर कोई कमीशन नहीं लिया जाता, आप जितना पैसा भरोगे स्पोर्ट्स के हिसाब से उतना आपको यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। तो जितने ज़ीरो कॉन्टेस्ट ज़ीरो कमीशन है तो वो है, क्या कहते हैं, वो लीग्स भी यहाँ पर है Vision 11 पर, तो जाके ज़रूर ट्राई करना, जिसमें भाई आपसे कोई कमीशन लिया नहीं जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है Vision 11, ठीक है, डाउनलोड कर लेना। और Refer Code में at the rate sorry refer code में TEAMS4WIN जरूर डालना, एट द रेट लगाओगे तो इंस्टा पे पहुँच जाओगे। बाकी बात कर रहे हो Kolkata की, तो Kolkata की तरफ से जो ओपनिंग हो सकती है वो आज के लिए वही गुरबाज और यहाँ से मनदीप सिंह की हो सकती है। अब Kolkata की जो कप्तानी रही थी पिछले मैच में हद से ज़्यादा बेकार थी। अब पता चल गया कि नीतीश राणा को कप्तानी तो देखो नहीं आती है, तो भाई इस मैच में अनएक्सपेक्टेड चीज़ के लिए ज़रूर तैयार रहना, कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर हो जाएगा जिसके लिए कोई तैयार नहीं होगा, तो वो चीज़ एक ज़रूर ध्यान में रखना। नीतीश राणा कप्तान है, पहले मैच से ये चीज़ तो पता चल गई कप्तानी नहीं आती भाई को। तो गुरबाज मनदीप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। अब गुरबाज बाईस अठारह फोर्टी फोर ठीक है, डिसेंट रन बना गया गुरबाज। मनदीप सिंह का उतना बल्ला चला नहीं।
हाँ, पिछले पाँच मैच में देखो तो भाई पिछले पाँच छः मैच में तीन बार रन बनाए, तीन बार फ्लॉप हो चुका है। नीतीश राणा ने खुद ने चौबीस बनाए थे, बॉलिंग इन्होंने नहीं कराई थी, ध्यान रखना। बाकी वेंकटेश अय्यर को चार पर खिलाया गया था। आ, हुआ क्या था, तीन पर अनुकूल सुधाकर रॉय को खिलाया गया, चार पर वेंकटेश अय्यर को। ये लास्ट मैच में एज अ इम्पैक्ट प्लेयर आए थे। अब इस मैच में हो सकता है रिंकू सिंह की जगह पर आपको खेलते हुए दिख जाए, Rinku Singh as an impact player team में आ सकते हैं, ठीक है। तो वो एक चीज़ यहाँ से रह सकती है। तो नीतीश राणा ने भैया खुद ने बनाए चौबीस, वेंकटेश अय्यर ने बनाए चौंतीस रन, बहुत एक अच्छा काम किया था, आज भी कर सकते हैं। आंद्रे रसल ने बॉलिंग नहीं कराई थी, पैंतीस रन के साथ में दिखे थे, हो सकता है आज आपको बॉलिंग कराते हुए दिख जाए। Anukul Sudhakar Roy left arm orthodox bowling इनसे भी नहीं कराई गई, प्रॉपर पांच ही बॉलर यूज हुए थे। सुनील नारायण की बात करें, एक विकेट इनको मिला था, आज के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो सुनील नारायण रहेंगे। Eden Gardens बहुत बढ़िया ग्राउंड लगता है इनको। उसके बाद में यहाँ से शार्दुल ठाकुर विकेटलेस थे, उमेश यादव को एक विकेट मिला। टिम साउदी जो कि अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, उनके खाते में भाई दो विकेट गए थे। लोकी फर्गूसन को नहीं खिलाया गया। वरुण चक्रवर्ती, इनको भी कहीं ना कहीं एक विकेट मिल गया था। तो ये थी देखो Kolkata नाइट राइडर्स की जो पूरी एक प्लेइंग इलेवन। तो अब इसमें देखो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आपके लिए कौन कौन से बनते हैं, सब तो नहीं ले पाओगे, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से बनते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से टिम साउदी भैया शुरुआत में हो सकता है विकेट निकाल ले, नहीं निकालेंगे तो डेथ में एक विकेट निकाल सकता है, बट विकेट ज़रूर निकाल सकता है। तो टिम साउदी आप लेकर चल सकते हो। उमेश यादव के थोड़े कम चांसेस लग रहे हैं यहाँ से। फाफ डुप्लेसी, विराट कोहली अच्छे टच में दिखे थे पिछले मैच में, तो हो सकता है भाई विकेट ना मिले। और उमेश यादव क्या है अभी पावर प्ले में थोड़े ज़्यादा ओवर डाल रहे हैं, तो इस वजह से उमेश यादव पर मेरे को थोड़ा सा रिस्क एक ज़रूर लग रहा है, बट सेफ जाना हो तो रख लेना, ना रख पाओ तो कोई दिक्कत नहीं है। सुनील नारायण काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेंगे। उसके बाद में आंद्रे रसल, हालांकि बॉलिंग नहीं कराएंगे बट इंपॉर्टेंट तो है अपने लिए, बैटिंग से भी कमर एकदम बढ़िया से तोड़ सकता है, बाकी बॉलिंग कराने के चांस हल्के फुल्के लग रहे हैं मेरे को। उसके बाद में नीतीश राणा और रहमानुल्लाह गुरबाज एंड वेंकटेश अय्यर, तो ये कुछ हो जाते हैं हमारे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है Kolkata की तरफ से। उसके बाद में अगर बात की जाए पूरे पूरे और कौन डालेगा, चक्रवर्ती, सऊदी, उमेश यादव, ठाकुर और उसके बाद में नारायण। वैसे तो ये प्रॉपर पांच बॉलर पिछले मैच में यूज हुए थे, अब छठा बॉलर आज के लिए जो है रसल भैया यूज हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ रहना बस रसल के लिए, बाकी तो प्रॉपर पांच ही सोच कर चलो, बाकी आ, कर भी जाएगा तो कोई ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं। तो Kolkata की तरफ से अगर हम बेंच प्लेयर्स पर नज़र डालें तो उसमें बेंच प्लेयर अगर देखे जाए, सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लो वरना मेरे कमेंट सेक्शन में <laughs> बकते रहते हो आप लोग, ठीक है। तो आ, ये भी हटा देता हूँ मैं, तो आराम से, ठीक है, स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेना। बाकी बात करते हैं अपना आगे निकलकर जो हमारे Kolkata की तरफ से बेंच प्लेयर्स आते हैं निकलकर, ठीक है। बेंच प्लेयर्स की अगर हम बात करें तो भाई यहाँ से जगदीशन है जिसको हो सकता है खिला लिया जाए, बाकी जगदीशन को ये ग्राउंड बहुत पसंद है, इस पर रन इन्होंने अच्छे खासे बनाए। उसके बाद बात की जाए रिंकू सिंह है, लास्ट मैच में चार बार आउट हो गए, डोमेस्टिक परफॉर्मेंस अच्छा रहा था। उसके बाद में यहाँ से फर्ग्यूसन है, खिलाए तो गए नहीं, बाकी दो दो विकेट बीच बीच में निकाल रखे हैं। डेविड वीस भी है इनके पास में एक ऑप्शन अगर ये खिलाना चाहते हैं तो अनुकूल सुधाकर रॉय की जगह पर, बट किसी ना किसी के ऊपर फिर रिस्क लेना पड़ेगा Kolkata को बाहर करने का। खेजरोलिया है लेफ्ट आर्म पेसर, डिसेंट पेसर है, थोड़े रन दे सकता है आई थिंक खेलेगा तो। बाकी उसके बाद में हर्षित राणा है, जो अगर देखा जाए दो मैच है, एक में विकेट एक में विकेटलेस। जैसन रॉय को शामिल किया गया शकीब अल हसन की जगह पर, जो बाहर हो गए थे शकीब अल हसन, तो अब खेलेंगे। जैसन रॉय टीम में आ चुके हैं, शायद इस मैच में अवेलेबल नहीं है, बाकी अगर हो जाते तो क्या पता गुरबाज वगैरह की जगह पर मौका दे दे, बस फिर विकेट कीपिंग की दिक्कत हो जाएगी, तो विकेट कीपिंग के लिए फिर इनको जगदीशन को खिलाना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ से जैसन रॉय है, बीच में एक बार पीएसएल में 145 बना दिए थे, बाकी पीएसएल की फॉर्म देख सकते हो आप कैसी है कैसे नहीं है, आपको पिच भी पता है पीएसएल की कितनी ज़्यादा फ्लैट रही थी। आ, बाकी उसके बाद में वैभव अरोड़ा है, ये जब खेले थे पंजाब किंग्स की तरफ से बहुत बढ़िया बॉलिंग की थी, शायद आई थिंक यहाँ पर भी अगर मौका मिले वैभव अरोड़ा को तो अपनी ग्रैंड लीग में ज़रूर इनको ट्राई दे सकते हो। स्मॉल लीग में तो थोड़े ज़्यादा रिस्की बनेंगे। बाकी उसके बाद में सुशांत शर्मा है और उसके बाद में लिटन दास है जो आज तो नहीं खेलेंगे। ठीक है, तो ये हो जाती है कुछ इनके जो बेंच प्लेयर्स हैं सब चीज़ें। बाकी उसके बाद में अगर बात की जाए भैया नेक्स्ट निकल कर Kolkata की तरफ से तो हो गई है, अब आते हैं आरसीबी की तरफ से। आरसीबी की तरफ से क्या कहानी रहेगी इनकी तरफ से? भाई पिछला मैच बहुत ज़्यादा बढ़िया गया, ना इम्पैक्ट प्लेयर का यूज़ किया ना किसी का, बढ़िया से मुंबई को हरा भी दिया। और उसके बाद में देखो डू प्लेसेस विराट करेंगे ओपन, दोनों के रन अच्छे खासे आए। विराट कोहली एक बड़ी विनिंग की उम्मीद वापस से रहेगी। लास्ट टाइम जब ये अगेंस्ट Kolkata खेले थे तो सीधी सेंचुरी जड़ दी थी यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद में आता है डू प्लेसिस। अब डू प्लेसिस रन बना सकते हैं, बस बहुत ज़्यादा रनों वाली उम्मीद नहीं लग रही है मेरे को। आ, सामने रीज़न रहेगा सुनील नारायण, वो इनको बड़ी टेंशन देते हैं। ठीक है, तो ये समझ लो कि पावर प्ले में रन बना लिए बना लिए, बाद में आकर शायद जल्दी आ, बाद में आकर शायद छः ओवर के बाद में शायद आउट कर दे उनको। बाकी दिनेश कार्तिक नंबर तीन पर क्या समझ कर भेजा गया था वो कहना थोड़ा सा मुश्किल है। लास्ट मैच में हुए भी जीरो पर आउट, इस मैच में बैटिंग ऑर्डर नीचे किया जा सकता है, मैक्सवेल तीन पर, ब्रेसवेल चार, और ये सब आपको देखने को मिल सकता है। बाकी मैक्सवेल वही आए, बारह रन नोट आउट, तीन बॉल में दो छक्के मारे, साथ ही साथ एक ओवर कराया था, विकेट लेस गया। ब्रेसवेल की बात की जाए एक विकेट इनको मिल गया था, आज के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। रीजन सिंपल है, सामने नीतीश राणा है, सामने सुनील नारायण है, सामने वेंकटेश अय्यर, तो लेफ्ट हैंडर भरे पड़े हैं, तो ये ब्रेसवेल पूरी बॉलिंग करा सकता है। साथ ही साथ आपको एक से दो विकेट भी इनकी तरफ से देखने को मिल सकता है, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग करेगा तो सेकंड में तो वो बॉल जो है वो साबुन की टिक्किया बन जाएगी। बाकी उसके बाद में शाहबाज अहमद है और इनकी तो बैटिंग बॉलिंग में बोल सकता हूँ कि आई नहीं कुछ भी। उसके बाद में करण शर्मा को दो विकेट मिले थे और लेग स्पिनर यहाँ पर भी अच्छा करते हैं, तो करण शर्मा से उम्मीद आप रख ही सकते हो। बाकी हर्षल पटेल को एक विकेट मिला, रन पड़े ही थे इनको। आकाशदीप है, इनको खिलाया गया, एक विकेट मिला। डेविड विली को विकेटलेस, डेविड विली गया है इम्पैक्ट प्लेयर में थे बट आज बुलाए नहीं गए थे, बट आज के लिए खेल सकता है। रीज़न टोपले भैया बाहर हो चुके हैं तो डेविड विली को सीधी जगह मिल सकते हैं यहाँ से। उसके बाद में आता है सिराज एक विकेट के साथ में। तो ये कुछ इनकी प्लेइंग इलेवन थी आरसीबी की पिछले मैच में।
इम्पैक्ट प्लेयर ये किसी बैट्समैन को बुला सकते थे बट इन्होंने बुलाया नहीं, ठीक है, तो वो एक चीज़ थी। तो हो सकता है इस मैच में आपको कोई ना कोई एक बैट्समैन इम्पैक्ट प्लेयर देखने को मिल जाए। अगर सेकंड बैटिंग करती है बैंगलोर तो इम्पैक्ट प्लेयर में बैट्समैन आएगा, अगर पहले पहले बैटिंग करते हो तो इम्पैक्ट प्लेयर में कोई बॉलर आएगा, ठीक है। ये चीज़ बस क्लियर रखना, यही पूरा एकदम रूल रहने वाला है इम्पैक्ट प्लेयर का। रूल तो क्या है, यही एक सोच रहने वाली है सभी टीम्स की। अब इधर से अपने लिए इंपॉर्टेंट कौन से बनते हैं, डू प्लेसिस है विराट कोहली है, ग्लेन मैक्सवेल है, ब्रेसवेल। आज के लिए मैं बोलूँगा सी वी सी करना मेरे को काफ़ी हद तक लग रहा है यहाँ से ब्रेसवेल को, कि फर्स्ट बॉलिंग अगर करता है तो उस केस में तो बहुत ज़्यादा बेहतर बनेगा, ये विकेट निकाल सकता है आज के लिए अच्छे खासे। बाकी उसके बाद में यहाँ से सिराज आप रख सकते हो, हर्षल पटेल की तरफ अगर जाना चाहो तो। एंड then एक लास्ट जो बचते हैं हमारे पास में Karan Sharma, leg break bowler, एक से दो विकेट निकाल सकते हैं अगर वापस से वही इनसे चार ओवर बढ़िया तरीके से डलवाए जाए तो। तो ये हो जाती है बैंगलोर की तरफ से प्लेइंग इलेवन। एंड उसके बाद में अगर यहाँ से बात की जाए वही नेक्स्ट निकल कर बेंच प्लेयर्स की, तो बेंगलोर की तरफ से बेंच प्लेयर में अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले आपको नाम यहाँ से दिखाई देता है जो कि रहने वाले महिपाल लोमरोड का, left hand batsman, left arm orthodox. हो सकता है खिला लिया जाए, हो सकता है ना, बाकी डिसेंट परफॉर्मेंस है पिछला अगर देखा जाए तो। प्रभु देसाई है जो कभी कभार बहुत बड़ी इनिंग खेल देते हैं, मोस्टली फ्लॉप रहते हैं। उसके बाद में यहाँ से फिन एलन है, अच्छे खासे रन बीच बीच में बना रखे, seventy eight, thirty three, twenty eight, thirty five. उसके बाद में अनुज रावत ज़्यादा कुछ खास ही मेरे को लगे नहीं। भानगड़े हैं जो कि left hand batsman, right arm medium है, कभी बैटिंग से कभी बॉलिंग से, दोनों से एक साथ नहीं करता है। आ, उसके बाद में सिद्धार्थ कोल है, इनका इस ग्राउंड पर जो रिकॉर्ड है वो ठीक ठाक है, बीच बीच में इन्होंने क्या कहते हैं डोमेस्टिक मैचेस में विकेट्स भी निकाले हुए हैं। उसके बाद में आता है सोनू यादव जो कि राइट आर्म मीडियम है, पिछले पाँच मैच में अच्छे विकेट्स है। उसके बाद में आता है अविनाश सिंह, ये डालते हैं भाई 140 145 के पेस के साथ में। मैच इन्होंने दो ही खेले हैं, बट अगर आता है टीम में या इम्पैक्ट प्लेयर में भी आपको दिखे, स्पेशली अगर क्या होता है आरसीबी पहले बैटिंग कर रही है, ठीक है, और आपको दिखे कि अविनाश सिंह भी इम्पैक्ट प्लेयर में है तो हो सकता है इनको खिला लिया जाएगा आगे, तो ट्राई आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम में कर लेना एक से दो टीम में। उसके बाद में इधर से राजन कुमार है, पिछले अगर पाँच छः मैचेस देखते हैं तो विकेट इन्होंने भी बीच बीच में भाई निकाल रखे, लेफ्ट आर्म पेसर है। और फिर आते हैं हमारे पास में हिमांशु शर्मा। तो ये हो जाती है कुछ इनकी आरसीबी की तरफ से जो बेंच प्लेयर्स थे। उसके बाद में है अपने नेक्स्ट निकल कर वेन्यू, कि ये वेन्यू की क्या कहानी है यहाँ पर। तो वेन्यू की अगर हम देखें तो उसमें दिनेश कार्तिक है जिन्होंने काफ़ी अच्छे जो रन्स वगैरह वो बना रखे हैं, जैसे कि 28 मैच में अट्ठाईस इनिंग में 745 रन आपको उनकी तरफ से देखने को मिल जाते हैं। अब 10 बार नॉट आउट भी रहे तो एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। रीज़न क्या है, Kolkata से खेलते थे ना पहले, अभी बीच में 2-3 साल में, तो वही है, उधर से खेलते खेलते रन वगैरह उन्होंने बना लिया। बाकी उसके बाद में आंद्रे रसल है, 25 मैच में 738 का एवरेज है, इनको बड़ा पसंद है ग्राउंड। उसके बाद में विराट कोहली है, 14 मैच में वही 471 रन इनके भी है, सेंचुरी है और 42 का एवरेज है, तो विराट कोहली भी इस ग्राउंड पर अच्छा करते हैं। बात की जाए नीतीश राणा की, 14 मैच में 450 रन से ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है, एंड 34 का एवरेज नीतीश राणा का भी है। उसके बाद में आते हैं सुनील नारायण, ये कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए, ये तो वैसा है कि आ गया मार दिया चला गया, बस वही काम है।
23 इनिंग में आ, सिर्फ 15 का एवरेज है। बात करते हैं जगदीशन की, चार मैच 237 रन, 78 का एवरेज है, 118 का एवरेज, सॉरी 78 हाईएस्ट, 118 का एवरेज आपको देखने को मिलता है। हालांकि ये एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ भी मान सकते हो क्योंकि दो बार नोट आउट भी रहे हैं, बट भाई रन तो बनाए हैं, ठीक है। चार मैच में अगर 237 रन है तो रन तो अच्छे खासे बनाए हुए जगदीशन ने। तो अगर खेलता है तो सीवीसी अपनी ग्रैंड लीग की टीम का ज़रूर ट्राई कर लेना, क्योंकि प्लेयर एक दो बार चलता है, चार चार बार नहीं चलता है, और चार बार चला है तो मतलब कुछ तो लगा हुआ है भाई को अपने Eden Gardens से। उसके बाद में अगर बात की जाए अपने बॉलिंग सेक्शन की, तो उसमें हमारे पास में कौन आ जाता है, उसमें है सुनील नारायण, जो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रखते हैं यहाँ पर खेलने का। 44 मैचेस में 56 विकेट्स है उनकी तरफ से। उसके बाद में आंद्रे रसल है 30 मैच में 28 विकेट के साथ में। उमेश यादव 24 मैच में 20 विकेट है। हर्षल पटेल को 7 मैच में 9 विकेट मिले। करण शर्मा 6 मैच में 8 विकेट और उसके बाद में सिद्धार्थ कोल भी 6 मैच में 7 विकेट्स के साथ में। तो ये कुछ है जो आज के लिए हमारे वेन्यू लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से, जिसमें नारायण आते हैं जो इंपॉर्टेंट है। उमेश यादव भी कहीं ना कहीं ले सकते हो, हालांकि उतने ज़्यादा विकेट नहीं है, चौबीस मैच में बीस ही है। एक रीज़न ये भी था जब मैं आपको प्लेइंग इलेवन के टाइम पर उमेश यादव के रिगार्डिंग में थोड़ा सा कंसर्न था। बाकी हर्षल पटेल ठीक है, करण शर्मा भी मैं बोलूँगा ठीक ठाक सा किया हुआ, करण शर्मा का थोड़ा ज़्यादा अच्छा है बाकी उसे परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो। उसके बाद में आते हैं अपने जो रिसेंट मैचेस है ना इस वेन्यू के कि भाई कौन कॉमन निकल कर आता है कौन नहीं है, एक बार वो भी बता देता हूँ। सिर्फ एक ही प्लेयर कॉमन निकल कर आता है, वो है विराट कोहली, जो हर मैच में खेला है आरसीबी KKR के, जो इस वेन्यू पर हुए, और सिर्फ एक वही है जो आज भी खेल रहा है, उस टाइम पर भी खेल रहा था, ठीक है। आरसीबी की तरफ से 25 मार्च 2022 को मैच हुआ था, जो लास्ट ईयर था। आरसीबी ने 207 बना दिए। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ कि जब जब ये दोनों टीम्स खेलती है, चाहे ये बाहर खेले चाहे इस वेन्यू पर खेले, ये 200 बना देते हैं भाई। जैसे आरसीबी ने यहाँ पर 200 बनाए, एलएसजी ने 193, विराट कोहली 25, दिनेश कार्तिक के उस मैच में 37 थे, सिराज का एक विकेट, पटेल का एक विकेट था। 19 अप्रैल 2019 को मैच हुआ, आरसीबी वर्सेस KKR का ही था ये तो, जिसमें आरसीबी ने 213 बनाए, केकेआर चेज नहीं कर पाई। उस मैच में विराट कोहली ने सेंचुरी बनाई थी। और फिर आता है एक और मैच जिसमें आरसीबी केकेआर, अब इस मैच में आरसीबी से 200 नहीं बने तो केकेआर ने भाई 176 तो चेज कर दिया था। और उस मैच में रन्स किसके थे, विराट कोहली के 31 रन थे 33 बॉल में। तो ओवरऑल विराट का नाम ही बार बार यहाँ से आ जाता है, जिसमें एक बार 25 रन, एक बार सेंचुरी, एक बार 31 है, तो रन तो बना देता है विराट। बात की जाए केकेआर की टीम की कि भाई इधर से कौन से कॉमन प्लेयर्स निकल कर आते हैं जब हम इनके वेन्यू के मैचेस देखते हैं, तो जो हुआ था 28 अप्रैल 2019 को, 2019 के बाद से अब जाकर केकेआर Eden Gardens में खेलेगी, जिसमें केकेआर ने 232 बनाए, एमआई ने बनाए भाई 198, जिसमें कि रसल के 80 रन थे, वो भी 40 बॉल में, नारायण के 2 विकेट थे, रसल के 2 विकेट थे। फिर 25 अप्रैल 2019 को मैच हुआ था, केकेआर ने 175 बनाया, टारगेट चेज हो गया। अब आप देखोगे ना कि अगर 200 बन रहा है, 230 बन रहा है, 220 बन रहा है, वो टारगेट चेज करना बहुत मुश्किल है। बस 170 बन रहा है, 180 बन रहा है, तो वो टारगेट यहाँ पर चेज हो जा रहा है, ठीक है। तो यही सोच कर रखना। बाकी नीतीश राणा 21, सुनील नारायण के 2 विकेट थे, रसल का 1 विकेट था। और आपको वापस से जो ये मैच हुआ था 19 अप्रैल 2019 को, जिसमें केकेआर चेज नहीं कर पाई थी, नीतीश राणा के 85 आए थे, रसल के उस मैच में 65 रन थे, वो भी 25 बॉल में, पूरी जान लगा दी थी रसल भाई ने उस मैच को जिताने में।
विकेट्स की बात करें वही वापस से सुनील नारायण और रसल के, तो तीनों ही मैच में आपको नारायण और रसल की तरफ से विकेट जो है कंफर्म एकदम देखने को मिल जाते हैं। नीतीश राणा भी कहीं ना कहीं अच्छा कर रहा है और रसल भैया भी रन वगैरह बना दे रहे हैं। उसके बाद में देखते हैं अपना हेड टू हेड, इकतीस मैचेस हो चुके हैं, Kolkata ने जीते हैं सत्रह और चौदह जीत पाई है आरसीबी। ऑब्वियसली Kolkata थोड़ा सा यहाँ से आगे निकल कर आ जाती है हेड टू हेड में। बात करें अपने हेड टू हेड लीडर्स की तो उसमें सबसे ऊपर कौन है, उसमें है भैया विराट कोहली सबसे ऊपर, अट्ठाईस मैच में seven eighty six run, thirty four का एवरेज है। मेरे को पता है तुम पचास सोच रहे थे बट थर्टी फोर ही है यहाँ पर। रसल की बात की जाए बारह मैच में थ्री सिक्सटी फोर, इनका एवरेज सबसे ज़्यादा है फोर्टी फाइव का। ये एकदम आड़े हाथों लेते हैं जब भी आरसीबी के बॉलर्स आते हैं ना उनको। मेरे को जो रसल के लिए एक दिक्कत लगती है वो है हर्षल पटेल। हर्षल पटेल हालांकि मार वो भी खा सकते हैं बट थोड़ा सा परेशान करते हैं वो रसल को, ज़्यादा नहीं। आ, उसके बाद में सुनील नारायण नौ मैच में दो सौ बत्तीस, एवरेज है ट्वेंटी नाइन का। सुनील नारायण भी जब जब ओपनिंग आए तब तब इसने आरसीबी के एकदम बढ़िया बॉलर्स को तोड़ा है। नीतीश राणा नौ मैच में दो सौ इकतीस, थर्टी थ्री का एवरेज है। और फिर आता है मैक्सवेल तीन मैच में एक सौ तीन, थर्टी फोर का एवरेज है। एक ही मैच में हालांकि सेवेंटी एट इन्होंने बना दिए थे। तो ये कुछ है भाई हेड टू हेड लीडर्स जो हमारे बैटिंग सेक्शन से। बॉलिंग सेक्शन की बात करी जाए तो उसमें सुनील नारायण सबसे ऊपर सोलह मैचेस में यहाँ से इक्कीस विकेट के साथ में। रसल भी है बारह मैच में दस विकेट, सिराज है नौ मैच में नौ विकेट के साथ में। उमेश यादव ने Kolkata की तरफ से खेलते हुए सात मैच में नौ विकेट निकाले अगेंस्ट आरसीबी, क्योंकि आपको पता होगा उमेश यादव बीच में आरसीबी की तरफ से भी खेलने लगे थे। उसके बाद में हर्षल पटेल है आठ मैच में आठ विकेट, और फिर आते हैं लोकी फर्ग्यूसन चार मैच में पाँच विकेट के साथ में। तो ये है हमारे कुछ जो हेड टू हेड लीडर्स रहते हैं बैटिंग से बॉलिंग से। अब एक बार मैं आपको वेन्यू और दिखा, क्या कहते हैं सॉरी इनिंग वाइज और दिखा देता हूँ क्या है क्या नहीं है। आ, बस ज़्यादा तो नहीं है पर देख लेना फिर भी। देखो नीतीश राणा है जो अगर आप देखोगे ना वेन्यू पर तो भाई अच्छा करता है, twenty one eighty five, twenty one sixty eight, sixty three, और फर्स्ट बैटिंग हो चाहे सेकंड हो दोनों में ही अच्छा किया है। वेन्यू तो एकदम मैं बोलूँगा सॉर्टेड है। अगर हेड टू हेड की बात की जाए उसमें ठीक ठाक है, सेकंड बैटिंग में थोड़ा सा ज़्यादा भरोसा कर सकते हो। फर्स्ट में तो एक बार ज़ीरो पर गया, एक बार दस पर गया, और उसके बाद में आता है रसल। रसल अस्सी बनाए हैं, रसल ने सिक्सटी फाइव बनाया, रसल ने फोर्टीन बनाया, दस बनाए। बट एक चीज़ जो कॉमन है कि रसल विकेट ज़रूर निकाल लेता है अगर बॉलिंग करता है तो, इस वेन्यू पर जो बात कर रहा हूँ मैं। उसके बाद में अगर बात करो हेड टू हेड की, एक बार पच्चीस बना, एक बार इकतीस और एक बार है सोलह, और इसमें भी एक बार तीन विकेट, एक बार एक, यहाँ पर विकेट लेस गए। तो रसल का थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता है अगेंस्ट आरसीबी जब भी खेलता है, बट मेरे हिसाब से यहाँ पर वही रन बना सकता है। पहले मैच में वो चीज़ दिख भी गई कि रसल सेट होकर आए एकदम बढ़िया से ना। उसके बाद में सुनील नारायण है, वेन्यू पर अच्छे विकेट रहते हैं सुनील नारायण के। हेड टू हेड की बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको बढ़िया देखने को मिलते हैं, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो। हालांकि दो बार विकेट लेस भी है छः में से, बट देखा जाए तो छः में से भाई चार बार विकेट भी निकाले, चाहे फिर वो फर्स्ट बॉलिंग है चाहे फिर वो सेकंड बॉलिंग है। सऊदी की बात की जाए इस वेन्यू पर दो ही मैच है, एक बार विकेट निकाला था एक बार नहीं निकाला। बात करें हेड टू हेड की, उसमें आधा आधा रहा है, ठीक है। यहाँ पर तीन विकेट, यहाँ पर एक विकेट है, यहाँ पर दो विकेट है।
बाकी तीन मैच में विकेटलेस भी है। स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट करते वक्त ये ज़्यादा विकेटलेस है और एक बार सेकंड बॉलिंग, एक बार फर्स्ट बॉलिंग और एक बार और फर्स्ट बॉलिंग में विकेट निकाला इन्होंने। उसके बाद में आते हैं उमेश यादव, ये भी इस वेन्यू पर थोड़ा ऐसा है कि छः में से चार बार विकेट निकाले, दो बार ये विकेटलेस रहे हैं, तो ले तो सकते हो अगर रखना है तो। एंड बात कीजिए अगर हेड टू हेड की तो उसमें तो हर बार विकेट है, हर बार, सिर्फ छः में से एक बार विकेटलेस रहे, अदरवाइज छः में से पाँच बार विकेट निकाला है इन्होंने। निकाला वो एक ही विकेट है जो उनको कहीं ना कहीं जाकर मिलता है थोड़ा डेथ ओवर्स में, शुरुआत में आज विकेट निकालने के चांस कम बन जाते हैं। हाँ, तो ये है। बाकी उसके बाद में अगर हम बेंगलोर की तरफ से बात करें, उधर से भी चार प्लेयर्स हैं, जिसमें एक नाम आता है इधर से कार्तिक का। वेन्यू पर अगर देखा जाए तो अच्छा किया हुआ है बैटिंग फर्स्ट में स्पेशली, ठीक है। उसके बाद में अगर हेड टू हेड की बात की जाए, यहाँ भाई थोड़ा फ्लॉप हुए, दो इनिंग ज़रूर बेहतर है, एक बार फोर्टी सेवन एक बार फिफ्टी वन की जो उन्होंने खेली है। उसके बाद में विराट कोहली है, इस वेन्यू पर ये अच्छा कर लेते और बैटिंग फर्स्ट करते वक्त तो फिर भी ठीक है, पच्चीस, फिफ्टी टू, थर्टी वन, हंड्रेड इन्होंने बनाया, सेंचुरी बनाई है। बात करें अगर हेड टू हेड की, एक बार थर्टी थ्री बनाए थे, एक बार थर्टी नाइन बनाए, दोनों बार बैटिंग फर्स्ट में, बाकी टाइम ये फ्लॉप रहे, ठीक है, अगेंस्ट Kolkata. उसके बाद में डुप्लेसिस आते हैं, चौबीस, सत्ताईस, तेईस तो बीस, और बहुत बड़ी इनिंग नहीं है। Eden Gardens पर खेलते हुए कोई ऐसा नहीं है पचास, साठ, सत्तर रन डुप्लेसिस ने बनाए हो पिछले आ, कुछ मैचेस में, तो पिछले छः मैच में चार बार तो रन्स है जो बीस पच्चीस के अराउंड है, बाकी दो बार फ्लॉप भी रहे। उसके बाद में अगर बात करें हम हेड टू हेड की, तो यहाँ पर ninety five, eighty six, forty three, twenty four, seventeen अच्छी इनिंग देखने को मिल जाती है। बस वही है जो आज के लिए खतरा है वो इनके लिए बनेंगे सुनील नारायण। स्पेशली अगर फर्स्ट बॉलिंग सुनील नारायण करे तो ज़्यादा बनेंगे, सेकंड में तो वो है कि थोड़ा ग्रिप नहीं होती है बॉल या ड्यू फैक्टर आ जाता है, उस वजह से थोड़ा बच सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल को भी ये वेन्यू अच्छा खासा पसंद है, forty three, forty seven, twenty five, sixty eight की इनिंग उनकी तरफ से, दो बार फ्लॉप भी हुए हैं। बात करें अगर हेड टू हेड की, तो यहाँ पर एक बार चले, एक बार सेवेंटी एट, एक बार फोर्टी सेवन, बाकी टाइम एक बार ट्वेंटी सेवन बनाए थे और तीन बार क्या है पंद्रह, दस पंद्रह रन पर आउट हो गए थे। अब आते हैं अपने प्लेयर बैटल के ऊपर। प्लेयर बैटल की देखते हैं तो Glenn Maxwell against Tim Southee उन्नीस बॉल में जो दो बार आउट हो चुके हैं, बट मैक्सवेल ने जो तोड़ा है साउदी को यहाँ पर दो सौ के से भी, दो सौ से भी ऊपर के स्ट्राइक रेट से। Faf du Plessis against Sunil Narine पचास बॉल में मात्र बनाए हैं पैंतीस रन, ठीक है। स्ट्राइक रेट आप देख सकते हो कितना ज़्यादा कम है डुप्लेसिस का अगेंस्ट सुनील नारायण, और उसमें दो बार आउट हो चुके हैं। देन अगर बात की जाए नीतीश राणा अगेंस्ट हर्षल पटेल अठारह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। मनदीप सिंह जो है वो अगेंस्ट सिद्धार्थ कौल दस बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। और उसके बाद में आते हैं आंद्रे रसल जो कि अगेंस्ट हर्षल पटेल अठारह बॉल में यहाँ से दो बार आउट हो चुके हैं। तो जो रसल को दिक्कत दे सकते हैं वो है हर्षल पटेल, अदरवाइज बाकी सबके अगेंस्ट में आई थिंक रसल यहाँ से भाई रन बनाएगा। तो ये है हमारे कुछ प्लेयर बैटल। अब आते हैं अपनी टीम पर, बट उससे पहले एक गिव अवे के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो आज के लिए जो गिव अवे का क्वेश्चन रहने वाला है वो सिर्फ आपको ये बताना है कि जो ड्रीम टीम के पॉइंट रहने वाले हैं वो कितने रहने वाले हैं, और राउंड फिगर में बताना।
हाँ, पॉइंट्स में मत बताना कि पॉइंट फाइव पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो सिर्फ आपको ये बताना, राउंड फिगर में बता देना मेरे को आ, कि भाई कितने जो है ड्रीम टीम के आज के लिए पॉइंट्स रहेंगे। तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में गेस कर दो, प्रेडिक्ट कर दो। विनर जो आएंगे वो आएंगे इंस्टाग्राम पर, तो at the rate teams for in Instagram का यूजर में फॉलो कर लेना, विनर्स वगैरह आपको वहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। और फॉलो करोगे तभी दिखेंगे, और फेक पर मत पहुंच जाना। आपको आ, क्या है कि स्क्रीन पर अभी दिखा होगा, स्क्रीनशॉट भी दिखा होगा, तो वहीं जाके फॉलो करना। सिक्स हंड्रेड से ज़्यादा पोस्ट वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं अपनी Vision 11 की टीम की। तो मैंने यहाँ से भाई रखा है अभी के लिए गुरबाज को एज अ विकेट कीपर के लिए। दिनेश कार्तिक के साथ में मैं अभी नहीं गया हूँ, थोड़ा बैटिंग ऑर्डर पर इशू है कि कहाँ तीन नंबर पर खेलेगा या छः पर खेलेगा, पाँच पर खेलेगा, वो प्लेइंग इलेवन आने पर आप देख सकते हो। बाकी बैटर सेक्शन में विराट कोहली, नीतीश राणा डू प्लेसिस है, Glenn Maxwell, Bracewell, Russell, Narine. और उसके बाद में बॉलर सेक्शन की बात की जाए, सिराज है, उमेश यादव है, सऊदी है। उमेश यादव की जगह डेफिनेटली आप किसी और को यहाँ से पिक कर सकते हो, लाइक हर्षल पटेल हो गया या किसी और के साथ में अगर आप जाना चाहो तो। कैप्टन हमने किया विराट कोहली को, वाइस कैप्टन में थोड़ा सा अलग हटके सिराज के साथ में गया हूँ, क्योंकि सामने वाले टीम का टॉप ऑर्डर उतना ज़्यादा बेहतर नहीं है, ठीक है। और आपको पता है कि अगर टॉप ऑर्डर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है तो सबसे ज़्यादा जो विकेट लेने के चांस बनेंगे वो यहाँ से सिराज के ही बनेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन ये हो चुके हैं, थोड़ा सा अलग हटके जाना हो तो नारायण वगैरह के साथ में आप जा सकते हो। एक थोड़ा सा अनपॉपुलर ओपिनियन आप समझ सकते हो कि ब्रेसवेल भी एक बेहतर ऑप्शन जो मेरे को आज के लिए लग रहे हैं। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर ना किया हो तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सभी टीम्स अपडेट्स गिवअवेज आपको वहीं देखने को मिलते हैं, तो मिस आपको बिल्कुल नहीं करने। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।